प्यारे साथियों नमस्कार। उत्तराखंड एपीओ के बारे में इस वीडियो में हम लोग जानेंगे। सबसे पहले 2021 उत्तराखंड एपीओ का जो एग्ज़ाम हुआ था और उसका 2022 और 23 में जो है फाइनल रिजल्ट आया था, उसमें अब उत्तराखंड लोक सेवा आयोग जो है जल्द ही वेटिंग लिस्ट जो है वो जारी करेंगे, सबसे पहली बात। और इसमें कुछ रिवाइज रिजल्ट भी आया था जो पीएच यानी हैंडीकैप्ड कैटेगरी को लेकर था, लेकिन इसकी वेटिंग लिस्ट भी आप निकाली जाएगी। ऐसे वो साथी जो पहले इंटरव्यू दे के आए थे उनका सिलेक्शन नहीं हो पाया था, तो अब उन्हें मौका इसमें जो है मिलने वाला है। इसके साथ साथ नए नोटिफिकेशन का मैं आप लोगों को बता दूं, 155 वैकेंसी, 151, सॉरी 155 वैकेंसी जो है उत्तराखंड एपीओ में निकलेंगी नोटिफिकेशन। जैसे ही वेटिंग लिस्ट क्लियर हो जाएगी तुरंत ही कमीशन जो है वो नए नोटिफिकेशन को लेकर, विज्ञापन को लेकर जो है वो नोटिफिकेशन जारी कर देगा उत्तराखंड एपीओ में। दो महत्वपूर्ण बातें आप लोगों को इस वीडियो में मुझे बतानी है, ये तो इन्फॉर्मेशन देनी थी। एक तो ये था कि क्या न्यू एक्ट पढ़ें या फिर कुछ सिलेबस में चेंज होगा और जीएस पार्ट में क्या चेंज हो सकता है। तो मैं आप लोगों को बता दूं, दो बड़े चेंजेस हो सकते हैं आप लोगों के जो लगभग लगभग हो सकते हैं। एक तो आपके न्यू क्रिमिनल law आएंगे, न्यू क्रिमिनल law आप लोगों के आएंगे ही आएंगे उत्तराखंड एपीओ में। इसके साथ साथ उत्तराखंड लोक सेवा आयोग ने अभी उत्तराखंड पीसीएस का पेपर हुआ था तो उसके जीएस का भी सिलेबस चेंज किया था और उसमें उत्तराखंड जीके, जो उत्तराखंड जीके है वो 1/3 जो है मैंडेटरी कर दिया था। तो ऐसे मान के चलिए लास्ट ईयर भी हालांकि 25 क्वेश्चन आए थे आउट ऑफ 100 में से, बट इस बार 30 क्वेश्चन या 30 या 35 क्वेश्चन आपके उत्तराखंड स्पेशल उत्तराखंड जीके के बन सकते हैं, ठीक है। यानी सिलेबस जीएस में चेंज हो सकता है, करंट अफेयर उत्तराखंड जीके का वेटेज जो है वो बढ़ सकता है। तो जो लोग उत्तराखंड में एपीओ बनना चाहते हैं प्लीज़ इस बात को ध्यान रखेंगे कि उत्तराखंड एपीओ में जीके का जो उत्तराखंड राज्य का जीके वो बढ़ सकता है और इसमें कोई भी स्टेट का एक कैंडिडेट जो है अपेयर हो सकता है, एग्ज़ाम दे सकता है। पहले प्री होगा, फिर मेंस, फिर इंटरव्यू और फाइनली आप लोगों को सिलेक्शन हो जाएगा। प्रीलिम्स में आपका जीएस का होगा और जीएस में Uttarakhand history, geography, general science, current affair ये आता है और एक law का पेपर। law पेपर्स में आपकी आईपीसी यानी जो बीएनएस या आरपीसी और इंडियन एविडेंस एक्ट, इसके साथ साथ आपका इसमें पुलिस, उत्तराखंड पुलिस एक्ट भी आता है, ठीक है। तो ये सिलेबस है प्री का। फिर इसका बाद मेंस होगा। मेंस में दो law के पेपर होते हैं, एक आपका लैंग्वेज का पेपर होगा, हिंदी लैंग्वेज का, एक जीएस पेपर होता है और फिर आफ्टर दैट इंटरव्यू होगा। तो ये था उत्तराखंड एपीओ के बारे में आप लोगों को जानकारी देना चाहना था कि जो साथी उत्तराखंड एपीओ की तैयारी करना चाहते हैं या कर रहे हैं तो वो अपने रिलीजियसली इसको फॉलो कर लीजिएगा, तैयारी में लग जाइएगा। नोटिफिकेशन आप लोगों को बहुत जल्दी मिलेगा और वेटिंग लिस्ट भी क्लियर होने वाली है। और यदि उत्तराखंड एपीओ के लिए न्यू क्रिमिनल law बैच चल रहा है शाम 4 बजे से, आप लोग चाहो तो ज्वाइन कर सकते हैं। उत्तराखंड पुलिस एक्ट भी इसमें इंक्लूड है।
इस नंबर पर व्हाट्सएप या कॉल करके ज्वाइन कर सकते हैं। और जीएस के लिए भी नया बैच स्टार्ट हो रहा है। उत्तराखंड जीके की क्लास स्टार्ट हो रही है हमारी सात सितंबर से, सेवन ऑफ सितंबर से नई उत्तराखंड जीके की क्लास हो रही है। तो आप लोग इस बैच में एनरोल हो सकते हैं और उत्तराखंड एपीओ में सिलेक्शन ले सकते हैं। Thank you.